हेलो फ्रेंड्स, आधम आपके पेड के पास ख़ले हैं आधम इस पेड के पारदे के बारे में आपको बताएंगे कि यह हमारे शरीर के लिए कितना उप्योगी है अगर आपको जॉइन पेड की प्रॉब्लम है तो आप भी इसका पत्ता ले और इसे गरम कर ले और जहां भी आपको दर्ध है उस थान पर लगाएं तो आपको आराम नहसूस होगा अगर आपके शरीद में सूजन है तो भी आप इस पत्ते को ले ले और इसके दर्ध वाला तेल लगा ले और इसे गरम करके उस थान पर लगाए तो सूजन में आपको आराम महसुश होगा, सूजन दीरे दीरे कम हो जाएगी, लेकि यह आपको निया में प्रूट से क्रोज करना है, अगर आप देखे, यह आपको दिखागी है, अगर आम इन पत्तों को तोड़ते हैं, तो इसमें से इस तरहां का दूद निकलता है, अभी आपने देखा, यह आप मेरी फिंगर पर देख सकते हैं, अगर आपको दान्त में दर्ग है, अगर आप इस दूद को इस पत्ते से निकले हुए दूद को अगर मसूरों पर मसाज करते हैं इस दूद से, तो आपको दान्त दर्ग में और हल्दी मेज दूद को मिला ले उस खान पर आपको नियमी तूप से ये काम करना है और उस खान पर जहाँ एलर्जी है वहाँ पे आप इसे पेस्ट को लगाए तो आपको लाब नहीं सूस होगा अगर आप एस्टिमिक पेशन्ट हैं खासिया आपको बहुत जादा रहती है तो इस पेर में परपल कलर का फूल आता है उसको सुखा लेजिए इसका पाउडर बना लेजिए सुबह शाम अगर आप नियमी तूप से उसका सेवन करते हैं तो आपकी ये प्रॉब्लम भी दूर है थопасिए से उसले आपकी खायदकी तूब्लम मूझन allora दो यू दोग एता है प्रॉबर को जढノ आता है है can you fan